हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम करेंगे JB Gupta का सॉल्यूशन। ठीक है, हम कर रहे हैं ईडीसी के क्वेश्चन नंबर 61 से लेके 75 तक। In the circuit shown below the average value of V naught T will be, यानी we not T की हमें एवरेज वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो देखो इस क्वेश्चन में डायोड लग रखा है ना, तो पहले हमें क्या पता करना है ये जो सर्किट है, ठीक है, फिर ये जो पूरा कंप्लीट नेटवर्क है, ये एक हाफ वेव रेक्टिफायर है या फिर फुल वेव रेक्टिफायर की तरह काम कर रहा है। ठीक है, किसकी तरह काम कर रहा है वो हमें पहले चेक करना है। ये आपका पहला स्टेप है। ठीक है, अब हम देखो हम सप्लाई क्या दे रहे हैं, V M sine omega T, यानी यहाँ से ये तो कंफर्म हो गया कि जो हमारी सप्लाई है वो कैसी है, एक साइनोसॉइडल सप्लाई, जो कि कुछ इस टाइप में आपकी होती है साइनोसॉइडल सप्लाई। ठीक है, अब देखो ये आपका रहता है पॉजिटिव साइकिल, ये आपका रहता है नेगेटिव साइकिल। तो पहले हम चेक करते हैं कि पॉजिटिव साइकिल में आपका ये सर्किट किस टाइप काम करेगा। ठीक है, पहले देखते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल। तो देखो इस केस में जो आपका सर्किट होगा वो कुछ इस टाइप में आपका बनेगा। ठीक है, सिंपली आपकी सप्लाई हो जाएगी। देखो पॉजिटिव मतलब ये आपका पॉजिटिव होगा और ये नेगेटिव पोलैरिटी होगी। ठीक है, इस केस में अगर देखोगे ये आपका पॉजिटिव हो गया, ये आपका नेगेटिव हो गया। ठीक है, अब डायोड में हमें पता है कि ये आपका पी टर्मिनल होता है, ये आपका एन टर्मिनल होता है। ठीक है, तो पी आपका नेगेटिव से कनेक्टेड है और एन पॉजिटिव से, तो ये डायोड कैसा हो गया इस केस में, रिवर्स बायस हो गया। ठीक है, तो ये कुछ सर्किट आपका इस टाइप में ये बन जाएगा। ठीक है, जो इक्विवेलेंट सर्किट बन गया वो ये बन गया। अब देखो इस केस में हमें क्या करना है, we not of T, यानी यही तो वोल्टेज निकालना है। ठीक है, तो इस केस में जो हमारा करंट है, ठीक है, यहाँ पे मान लेते हैं करंट फ्लो हो रहा है आई। ठीक है, तो जो करंट है वो तो आपका आ गया ज़ीरो। ठीक है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं करंट हमारा आ गया इस केस में ज़ीरो, तो करंट ज़ीरो, हमारा वोल्टेज भी क्या हो जाएगा ज़ीरो, यानी पॉजिटिव हाफ साइकिल में तो हमें कुछ भी आउटपुट वोल्टेज नहीं मिल रहा। ठीक है, अब सेकेंड जो आपका है यानी नेगेटिव हाफ साइकिल, उसमें चेक करते हैं। तो देखो इस केस में आपकी जो पॉलरिटी आपकी सप्लाई की, ये आपका सप्लाई वोल्टेज, पॉलरिटी हो जाएगी माइनस प्लस। ठीक है, जैसे ही माइनस प्लस हो गई तो यानी कि क्या हो गया, अब आपकी पॉलरिटी कुछ इस टाइप की हो गई, यहाँ पे नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव। तो अब देखो एन टाइप आपके नेगेटिव से कनेक्टेड है, पी टाइप पॉजिटिव से कनेक्टेड है, इसमें ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया। ठीक है, तो फॉरवर्ड बायस में हमेशा शॉर्ट सर्किट होता है, तो हमने इसको शॉर्ट सर्किट कर दिया। तो ये आपका रेजिस्टेंस ऑलरेडी है ही है, ठीक है, आर, और यहाँ से हमारा ये आउटपुट वोल्टेज जो हमें निकालना है ये we not of T, यहाँ तक क्लियर है। अब मान लेते हैं जो इनपुट वोल्टेज है ना वो हमारा वी आई है। ठीक है ना, अब करंट कुछ इस टाइप में आपका फ्लो होगा, क्लियर है। तो यहाँ से अगर मेरे को we not की वैल्यू निकालनी है, ठीक है, देख सकते हैं आराम से जो वोल्टेज है we not T, ठीक है, इसकी वैल्यू सिंपल क्या हो जाएगी, देखो पॉलरिटी इसने मेंशन करी है प्लस माइनस, ठीक है, ये प्लस है ये माइनस है, तो यहाँ से आप देख के बता सकते हो जो वी आई की पॉलरिटी है वो जस्ट इसके अपोजिट में है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा we not की वैल्यू होगी माइनस के वी आई। यहाँ तक चीज़ क्लियर है आपकी। तो आउटपुट वोल्टेज हमने निकाल दिया यहाँ तक। अब हमें तो क्या पूछा है कि एवरेज, बेसिकली एवरेज वैल्यू निकालनी है इस वोल्टेज की। ठीक है, तो आप अगर अब वेव फॉर्म बनाते हो, ठीक है, यानी कि हमारी सप्लाई वोल्टेज की जो वेव फॉर्म थी वो तो कुछ इस टाइप में थी, प्योर साइनोसोडल, ठीक है। ये आपकी कुछ इस टाइप में हमारी सप्लाई वेवफॉर्म की है, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं वी आई, क्लियर। अब देखो अगर मैं आउटपुट की वेवफॉर्म बनाता हूँ यानी कि वी नॉट टी की, तो वो कुछ इस टाइप की बनेगी, आप देख सकते हो। तो देखो जब जब आपका पॉजिटिव साइकिल होगा तब हमें आउटपुट कुछ भी नहीं मिला, ठीक है, आउटपुट वोल्टेज हमारा जीरो होगा। पॉजिटिव साइकिल में हम आउटपुट जीरो कर देते हैं, ये हमारा जीरो और ये हमारा जीरो। बाकी जब जब नेगेटिव साइकिल होगा तब आपको वोल्टेज मिलेगा, ठीक है, लेकिन इनपुट वोल्टेज का अपोजिट, ठीक है। तो यानी कि नेगेटिव में मिलेगा, ये आपका नेगेटिव वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। माइनस का वी आई है ना, माइनस का वी आई मतलब क्या हो गया कि माइनस का वी एम हो गया, ठीक है। तो हमें नेगेटिव में मिलेगा। तो ये किसकी तरह काम कर रहा है, एक हाफ वेव रेक्टिफायर की तरह काम कर रहा है आपका ये पर्टिकुलर सर्किट, ठीक है। और हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए हमने एवरेज वैल्यू और सारी वैल्यू हमें याद ही है, ठीक है। तो फॉर हाफ वेव रेक्टिफायर जो आपकी एवरेज वैल्यू होती है, ठीक है, वी एवरेज या फिर जिसको हम वी डी सी भी बोलते हैं, ठीक है, इसको हम वी डी सी भी बोलते हैं। ये क्या होती है, सिंपल जो भी आपकी मैक्सिमम वैल्यू है डिवाइडेड बाय पाई। तो इस पर्टिकुलर सर्किट के लिए वी एवरेज वैल्यू कितनी आ जाएगी, V average equals to minus V M divided by pi. Because हमें आउटपुट कब मिल रहा है, जब आपका जो इनपुट वोल्टेज है वो नेगेटिव साइकिल में, और नेगेटिव साइकिल में आपका जो मैक्सिमम वोल्टेज है वो क्या है, नेगेटिव का मैक्सिमम वोल्टेज है, ठीक है, माइनस का वी एम है, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे minus V M upon pi, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। ऐसे स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करना है। The forward resistance of a diode shown in the circuit is five ohm and the other parameter are same as that of ideal diode. Then what is the DC component of source current? DC component पूछा यानी कि एवरेज वैल्यू पूछी आपको सोर्स करंट की। क्लियर है चीज़? तो हमने एक चीज़ तो नोटिस कर ली कि हमारा सोर्स कैसा है, साइनोसोडल, ठीक है, साइनोसोडल सप्लाई हम प्रोवाइड कर रहे हैं यहाँ पे इस सर्किट में, और हमारा ये डायोड है। तो पहला स्टेप हमेशा वही है, चेक करेंगे कि आपका जो सर्किट है वो फुल वेव रेक्टिफायर की तरह काम कर रहा है या फिर हाफ वेव रेक्टिफायर की तरह काम कर रहा है। क्लियर है चीज़? अब देखो इस क्वेश्चन में इसने आइडियल डायोड की भी बात की है ना, तो बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए आइडियल डायोड का, ठीक है। देखो ये अगर आपका कोई डायोड है, ठीक है, इस टाइप में अगर ये आपका कोई डायोड है तो अगर आइडियल कंडीशन होगी तो इसको हम सिंपल रिप्लेस कर देते हैं, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। बट जब भी आप प्रैक्टिकली डायोड की बात आती है ना, तो हम इसको सिंपल शॉर्ट सर्किट सर्किट से रिप्लेस नहीं कर सकते। जैसे प्रैक्टिकल सर्किट में या फिर प्रैक्टिकल डायोड आपके पास कुछ इस टाइप का, ठीक है, तो इसको हम रिप्लेस करेंगे एक पोलैरिटी से, ठीक है, बैटरी वाला। बेसिकली ये कौन सा टर्मिनल होता है आपका, पॉजिटिव या आपका नेगेटिव, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये पॉजिटिव रख देंगे और यहाँ पे हम नेगेटिव रख देंगे, ठीक है। देन इसका एक रेजिस्टेंस आएगा यहाँ पे, तो हम बोलते हैं फॉरवर्ड रेजिस्टेंस। ये चीज़ आपकी क्लियर है। और ये जो वोल्टेज आपका, तो हम बोलते हैं नी वोल्टेज।
तो देखो इस क्वेश्चन में इसने क्या बोला है सिंपल कि हमारा है तो आइडियल डायोड है, ठीक है, आइडियल जैसे ही का, काम कर रहा है, बट उसमें एक फॉरवर्ड रेजिस्टेंस भी है, ठीक है, जिसकी वैल्यू इसने दे दी फाइव ओम। तो देखो अगर इस सर्किट को सिंपल दो प्रोसेस में चल रही है, ठीक है, पहले हम देखते हैं पॉजिटिव हाफ वेव साइकिल में, ठीक है, पॉजिटिव हाफ वेव साइकिल में देखते हैं, देन हम नेगेटिव हाफ वेव में देखेंगे। देखो जब आपका पॉजिटिव साइकिल होगा तो जो सप्लाई होगी, ठीक है, यहाँ से आपकी सप्लाई आ रही है, मान लेते हैं कि ये आपकी ये मान लेते हैं वी आई इनपुट वोल्टेज, पोलरिटी आपकी यही होगी प्लस माइनस। तो इस केस में आपका देखो डायोड देख के पता चल रहा है कि फॉरवर्ड बायस हो गया, ठीक है, ये फॉरवर्ड बायस हो गया, और यहाँ से आपका ये फाइव ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है। ये ऐसे आप कब करते हैं, ये आपका होता है नॉर्मल केस में, ठीक है, बट इस केस में क्या होगा, आपका जो डायोड है उसमें इसने बोला है कि फॉरवर्ड रेजिस्टेंस को कंसीडर करना है, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, फॉरवर्ड रेजिस्टेंस को कंसीडर करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप इसको बनाते हो तो देखो पहले तो आपका जो सिंपल डायोड है ये शॉर्ट सर्किट जैसा हो गया डायोड फॉरवर्ड वाइज, और एक रेजिस्टेंस हमें और ऐड करना पड़ेगा फाइव ओम का। क्लियर है चीज़? तो ये सर्किट का आपका कुछ इस टाइप का बनेगा। अब इसने बोला हमें क्या निकालना है, करंट निकालना है, सोर्स करंट, यानी कि यहाँ से जो आपका करंट फ्लो होगा, ठीक है। सिंपल मान लेते हैं इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो भी हो रहा है आई करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू निकालते हैं सिंपल। तो देखो जो करंट फ्लो होगा आई ऑफ टी, ठीक है, क्या हो जाएगा आपके पूरे सर्किट का जो भी वोल्टेज है, ठीक है, V I divided by circuit का टोटल रेजिस्टेंस, तो फोर्टी फाइव प्लस फाइव दोनों सीरीज में है ना, तो ये आपका आ गया फिफ्टी ओम। तो ये हमारा क्या आ गया, करंट आ गया, ठीक है, एम्पियर। अब देखो ये तो हमारा आया पॉजिटिव हाफ साइकिल में, अब ऐसे ही हम नेगेटिव हाफ साइकिल में भी देख सकते हैं, ठीक है। देखो नेगेटिव हाफ साइकिल में आपका ये हो गया इनपुट वोल्टेज, ठीक है, वी आई की पोलरिटी क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ठीक है, पोलरिटी जस्ट चेंज हो जाएगी। अब जैसे ही पोलरिटी चेंज हो गई आपका ये क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका रिवर्स बायस हो गया, ठीक है। देन ये आपका यहाँ पे फोर्टी फाइव ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है। अब देखने से पता चल रहा है कि ओपन है बिकॉज रिवर्स बायस है, तो इस केस में जो करंट है, ठीक है, I of T negative half cycle में क्या मिल गया, जीरो एम्पियर। ये ठीक है, बेसिक क्लियर है दोनों में। अब देखो अगर आप सिंपल अगर करंट की वेवफॉर्म भी बना लेंगे तो सेम ही बनने वाली है, ठीक है, जैसे लास्ट क्वेश्चन में वोल्टेज की बनी थी उस टाइप की बनेगी। तो देख के हमें एक चीज़ तो पता चल गई कि आपका जो सर्किट है वो कैसा एक हाफ वेव रेक्टिफायर है, ठीक है, हाफ वेव रेक्टिफायर का सर्किट है, देख के पता चल गया, ठीक है। वैसे देखो मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ इसलिए नेगेटिव हाफ साइकिल में भी आपको निकाल के बता रहा हूँ, बट देखो जब आप क्वेश्चंस करोगे तब इतना आपको लेंथी प्रोसेस जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। आप फटाफट आप सॉल्व करिए ताकि टाइम आपका सेव हो। तो हाफ वेव रेक्टिफायर का सर्किट है। अब इसने पूछा है डीसी कंपोनेंट करंट का, तो आई डी सी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं आई एवरेज भी बोलते हैं इसको, आई एवरेज। तो हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए आई एवरेज क्या होता है, simple I M divided by pi, ठीक है, यही रहता है आपका। अब देखो हमें जो करंट मिला है आई ऑफ टी, ठीक है, ये हमें मिला है वी आई divided by fifty, ठीक है। तो ये मेरा करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, इस सर्किट में। तो अगर इस करंट को थोड़ा मैं और सिंप्लीफाई करता हूँ तो आई ऑफ टी क्या हो जाएगा, देखो वी आई की वैल्यू क्या है, V M sine omega T, तो ये आपका आ गया V M sine omega T divided by fifty, तो अभी भी है ही है, ठीक है। तो यहाँ से जो वी एम बाई फिफ्टी है, ठीक है, ये मेरा क्या बन गया, मैक्सिमम करंट। तो यहाँ से मेरा जो आई ऑफ टी आया, आई ऑफ टी मेरा आ गया यहाँ से I M sine omega T, ठीक है। अब हमें पता है कि डी सी और एवरेज वैल्यू क्या होती है, आई एम अपॉन पाई। तो यहाँ से सिंपल आपकी जो डी सी कंपोनेंट है करंट का, सोर्स करंट का, वो क्या होगा, I upon I M upon pi. I M की वैल्यू क्या है, वी एम बाई फिफ्टी। तो यहाँ से ये वैल्यू आ गई V M by fifty pi, ठीक है, एम्पियर। ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। ऐसे स्टेप बाय स्टेप चलना है आपको और आंसर चेक करना है, ठीक है। बिकॉज ईडीसी में यही दिक्कत होती है आपके कि थोड़े से भी मिस्टेक हो जाती है ना, तो आपका पूरा आंसर गलत हो जाता है। तो ये ऑप्शन आपका correct answer. What is the peak current through the resistor in the circuit given below assuming the diode to be ideal. आपका डायोड आइडियल है और इसमें हमें वन किलो ओम के थ्रू क्या करंट फ्लो होगा ये निकालना है, ठीक है। देखो साइनोसॉइडल सप्लाई हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो पहले हम चेक करते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए, फिर हम चेक कर देंगे positive sorry negative half cycle के लिए। देखो इस केस में आपकी पॉलरिटी आपकी कुछ इस टाइप में हो जाएगी सप्लाई वोल्टेज की, ठीक है। ये आपका पॉजिटिव, ये आपका नेगेटिव, देन ये आपका वन किलो ओम का रेजिस्टेंस, वन किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है। डायोड हमारा इस केस में फॉरवर्ड हो जाएगा, ये हमारा फॉरवर्ड हो गया। देन हमारी ये बैटरी फोर वोल्ट की, ठीक है, कुछ इस टाइप का आपका ये सर्किट बन गया। क्लियर है इतना? अब देखो सिंपल इसमें क्या करते हैं हम, ये इसको मैं लिख लेता हूँ वी आई, ठीक है, इनपुट वोल्टेज। इसमें मैं सिंपल के वी एल लगा सकता हूँ या फिर मेरे को निकालना है सिंपल करंट की वैल्यू, ठीक है ना, बिकॉज करंट की बात हुई है, ठीक है। तो देखो करंट क्या हो जाएगा, सिंपल आई ऑफ टी, ठीक है, I of T equals to जो भी पूरे सर्किट में सप्लाई वोल्टेज है divided by resistance. Supply voltage देखो मैं सिंपल निकाल सकता हूँ वी आई, ठीक है। देन यहाँ पे देखो ये माइनस है, तो V I minus four volt, ठीक है, divided by one kilo ohm, clear है। या फिर मैं इसको सिंपल लिख सकता हूँ कि करंट आपका हो जाएगा करंट इक्वल्स टू ये आपका आ जाएगा देखो वी आई माइनस फोर, ठीक है, देन नीचे किलो है ना तो इसको ऊपर भेजूंगा तो यह करंट आ जाएगा मेरा मिली एम्पियर में, ठीक है, ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो करंट तो मेरा आ गया। अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आया तो सिंपल के वी एल लगा के भी आप करंट निकाल सकते हो, ठीक है। दूसरा हम चेक करते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल में। इस केस में देखो आपकी पॉलरिटी कुछ इस टाइप की हो जाएगी, ठीक है, जो सप्लाई वोल्टेज है माइनस प्लस, ये आपका हो गया वन किलो ओम, ठीक है। तो इस केस में तो सिंपली आपका रिवर्स बायस हो जाएगा, तो ओपन हो गया, ये आपकी बैटरी हो गई फोर वोल्ट की, ठीक है। सिंपल करंट निकालना है, सर्किट ऑलरेडी ओपन है, करंट आपका इस केस में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी करंट आपका आ गया इस केस में जीरो। क्लियर है चीज़? तो दोनों केस में हमने करंट निकाल दिया। अब हमें क्या पूछा है कि पीक करंट बताइए जो वन किलो ओम के थ्रू फ्लो होगा, ठीक है ये चीज़। तो देखो ओरिजिनली हमारा जो करंट है, ठीक है, यानी आई ऑफ टी इस पर्टिकुलर सर्किट के लिए करंट हमें मिल गया वी आई माइनस फोर।
मिली एम्पियर, ठीक है। ये हमारा करंट आया है, यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब मेरे को बोला है कि करंट बताइए, यानी आई बताइए कि कौन सी वैल्यू बतानी है हमें, पीक वैल्यू बतानी है, पीक वैल्यू, ठीक है। इसने बोला है ना पीक करंट, देखो देख सकते हो यहाँ पे what is the peak current, ठीक है। तो पीक करंट अगर निकालनी है तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, सिंपल जो मेरा है ये वोल्टेज ई आई माइनस फोर, ठीक है, जो मेरा ये है मिली एम्पियर में, तो इसमें जो भी मेरे एक्सप्रेशन यूज हो रहे हैं उन सब की मेरे को कौन सी वैल्यू यूज़ करनी पड़ेगी, पीक वैल्यू यूज़ करनी पड़ेगी, ठीक है। मेरा जो आई पीक है यानी जो पीक करंट है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, जो भी वोल्टेज मेरा वी आई इसकी पीक वैल्यू, ठीक है, देन माइनस फोर, और ये मेरा आएगा मिली एम्पियर में, ठीक है ना। तो यहाँ से देखो आई पीक कितना आ जाएगा। अब वोल्टेज की मेरी पीक वैल्यू कितनी है, ठीक है, पीक मतलब मैक्सिमम वैल्यू, यहाँ पे दे रखी है क्वेश्चन में कितनी है, ट्वेल्व, तो ये आपका आ गया ट्वेल्व माइनस फोर यानी कि एट मिली एम्पियर, यानी आपका जो पीक करंट है जो वन किलो ओम के थ्रू फ्लो होगा वो कितना होगा, ट्वेल्व माइनस फोर यानी कि एट मिली एम्पियर, यानी बी ऑप्शन आपका correct answer. Assuming that the diodes are ideal in the figure, the current in the diode D one, D one से करंट कितना फ्लो होगा ये बताना हमें, ठीक है, यहाँ तक। अब पहले डी टू को चेक करते हैं, ठीक है। तो डी टू देखो हमारा क्या है, ये आपका एन टाइप मटेरियल, यहाँ पे ये पी टाइप, ठीक है, पी एन जंक्शन डायोड हो गया। आपके देखो ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल यहाँ से कनेक्टेड है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे ऑब्वियस बात है पॉजिटिव टर्मिनल होगा, क्लियर है। तो इसके अकॉर्डिंग जब देखते हैं तो डी टू हमारा इस केस में क्या हो गया, फॉरवर्ड बायस हो गया, ठीक है। अगर डी टू फॉरवर्ड बायस हो गया तो मतलब ये जो एट वोल्ट की बैटरी है यहाँ से इसका कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगा, मान लेते हैं आई वन करंट, ठीक है। अब ये फाइव वोल्ट की बैटरी है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, तो इसमें भी आपका कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगा, मान लेते हैं करंट आपका आई टू फ्लो होगा। तो यहाँ से आपका टोटल करंट दोनों ऊपर जाएंगे, सिंपल यहाँ पे के सी एल लगा सकते हो, ये आपका हो जाएगा I one plus I two, ठीक है। अब आप देखो ये जो डी वन डायोड है तो ये हो गया एन टर्मिनल, ये हो गया पी टर्मिनल, ठीक है। तो जरा देखो जो करंट है वो एन टर्मिनल के अंदर जा रहा है, ठीक है। तो इस केस में ऐसे टाइप में क्या होता है, डायोड रिवर्स बाइस में होता है, आपने देखा भी होगा। अगर डायोड आपका कुछ इस टाइप का रहता है, ये आपका पी, ये आपका एन, ठीक है। अगर आपका करंट इस डायरेक्शन में फ्लो होता है तो डायोड किसकी तरह काम करता है, रिवर्स बायस की तरह काम करता है, यानी कि एक ओपन सर्किट की तरह काम करता है, ठीक है। तो ओपन सर्किट में करंट आपका क्या रहता है, जीरो रहता है, यानी जो डी वन डायोड है उसके थ्रू करंट कुछ भी फ्लो नहीं होने वाला, यानी क्या बोलेंगे, जीरो एम्पियर, मिली एम्पियर, ठीक है। यूनिट आपकी सेम है, कुछ भी दो। Assuming that D one and D two in the figure are ideal diode, the value of current I is, आपको इस करंट I की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो पहले आप डायोड को चेक करो डी टू, ठीक है, डी टू ये रहा, तो ये आपका पी टाइप है, ये आपका एन टाइप है। अब यहाँ पे देखो करंट की डायरेक्शन इसने ऑलरेडी दे रखी है, यही है नीचे की तरफ, यानी कि करंट कैसा आ रहा है, कुछ इस टाइप में आपका आ रहा है करंट I, ठीक है। तो करंट देखो एन टाइप के मटेरियल यानी जो एन आपका टर्मिनल है उसके अंदर जा रहा है। तो अभी अभी लास्ट क्वेश्चन में मैंने समझाया कि जब भी आपका, आपको भी पता है कि करंट हमेशा पी टाइप से जाता है तब वो फॉरवर्ड बायस में होता है, और अगर एन साइड से आपका करंट आ रहा है तो आपका क्या हो गया, यानी कि आपने पॉलरिटी जो है बैटरी की कुछ इस टाइप में रखी है कि डायोड आपका रिवर्स बायस में हो गया, तो रिवर्स बायस में करंट आपका जीरो होता है, तो ये करंट की वैल्यू क्या होगी, zero milli ampere. The voltage V A B four sine omega t is applied across the terminal A and B of the circuit. The diode are assumed to be ideal. The impedance offered by the circuit across the terminal A and B in the in kilo ohm is, ठीक है, ए और बी के अक्रॉस आपका रेजिस्टेंस क्या होगा वो हमें पूछा है। क्लियर है चीज़? तो देखो आपकी सप्लाई है साइनसोइडल सप्लाई, यानी कि इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव साइकिल दोनों होने वाले हैं, ठीक है। तो दोनों साइकिल के लिए हम चेक करेंगे पहले। तो पहले हम चेक करते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए। तो देखो इस केस में आपकी जो पोलैरिटी है, ठीक है, ये कुछ इस टाइप में आपकी पोलैरिटी रहेगी, या आपकी देखो पॉजिटिव या आपकी नेगेटिव, ठीक है। हमारा इनपुट वोल्टेज है सिंपल, देखो यहाँ से यहाँ पे चलते हैं, देखो अब यहाँ से आपका करंट जैसे इस टाइप में आएगा, ठीक है, कुछ इस टाइप में आएगा करंट, क्लियर है, पॉजिटिव साइकिल के टाइम। देखो इस टाइप में क्या हो जाएगा, ये आपका कौन सा टाइप है, एन मटेरियल, ये आपका पी। ऑब्वियस बात है एन के अंदर करंट जा रहा है, यानी आपका डायोड तो क्या हो गया, रिवर्स बायस हो गया, और ये आपका पी, ये आपका एन, यानी डी वन आपका इस केस में फॉरवर्ड हो गया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे नोट लिख लूँ, यानी डी वन आपका इस केस में क्या है, फॉरवर्ड बायस है, और जो डी टू है, ठीक है, डी टू वो आपका रिवर्स बायस है, ठीक है। देखिए बता सकते हो सिंपल। देखो डी वन अगर मैं इसको बनाऊँ भी तो ये आपका ओपन, ठीक है, देन ये आपका टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, देन यहाँ पे आपका ये फॉरवर्ड डी वन, देन ये आपका टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, यहाँ तक। अब मेरे को क्या पूछा है कि आपका रेजिस्टेंस क्या होगा, ठीक है, यानी इम्पेडेंस ए और बी टर्मिनल के बीच में। तो यहाँ पे सिंपल आप रेजिस्टेंस बता सकते हो, यहाँ से अगर निकालते हो, यानी कि आर ए बी, ठीक है, आर ए बी तो कितना आ जाएगा देख सकते हो, ten kilo ohm, because ten kilo ohm ही है, ठीक है। यहाँ से आप सिंपल देखते हो, बिकॉज ये तो ब्रांच ओपन है ना। अब ऐसे हम नेगेटिव साइकिल के लिए देखते हैं, बिकॉज हमें तो इम्पेडेंस ही चेक करना है, करंट वगैरह की तो इसने कोई बात ही नहीं की। तो देखो जब नेगेटिव की बात आएगी, ठीक है, तो नेगेटिव के केस में आपका करंट कैसे फ्लो होगा, क्वालिटी उस टाइम ये हो जाएगी प्लस माइनस, ठीक है। तो करंट आपका कुछ इस टाइप में फ्लो होगा, ठीक है, कुछ इस टाइप में फ्लो होगा, यहाँ पे भी करंट कुछ इस टाइप में फ्लो होगा, इस टाइप में, ठीक है। तो इस केस में देखो डी वन तो आपका हो गया रिवर्स और डी टू आपका हो गया फॉरवर्ड, ठीक है। देख के पता चल रहा है सिंपल, डी वन आपका इस केस में हो गया रिवर्स बायस्ड और जो डी टू है ये आपका हो गया फॉरवर्ड बायस्ड। देखो इस केस में अगर आप सर्किट बनाते हो, ये तो आपकी होगी input voltage polarity plus minus, ठीक है, और यहाँ पे ये आपका देखो डायोड फॉरवर्ड, ये टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस, टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस, यहाँ पे ये branch open because D one आपका रिवर्स बायस्ड है, ये टेन किलो ओम का एक और रेजिस्टेंस।
ठीक है। तो मेरे को तो क्या निकालना है, रेजिस्टेंस। मेरा ए ये रहा, ठीक है, बी ये रहा। तो यहाँ से सिंपल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालूंगा, तो इस केस में मेरा आर ए बी मेरे को कितना मिल जाएगा, टेन किलो ओम। क्लियर है चीज़? तो देखो चाहे मेरा नेगेटिव हाफ साइकिल हो या फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल हो, दोनों में मेरे जो सर्किट का इक्विवेलेंट इंपेडेंस है वो क्या है, टेन किलो में, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। और voltage hundred sine thousand sine omega t volt is applied across Y Z. Assuming ideal diode the voltage measured across W X in the volt is. आपको डब्ल्यू और एक्स के बीच में वोल्टेज निकालना है, ठीक है। और देखो आपका सप्लाई वोल्टेज है थाउजेंड साइन ओमेगा टी, ठीक है। ऑब्वियस बात है साइनोसोइडल सप्लाई, ठीक है। तो एक बार पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा, एक बार नेगेटिव हाफ साइकिल होगा। तो पहले पॉजिटिव के लिए चेक करते हैं। तो देखो जब पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा तो यानी ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है, यही रहेगा। तो यहाँ से देखो ये जो नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है, ये आपका इस डायोड से भी कनेक्टेड हो गया और आपका इस डायोड से भी नेगेटिव कनेक्टेड हो गया, यानी कि ये पी टाइप मटेरियल है, ये एन, ठीक है, यहाँ पे ये पी, ये एन, यहाँ तक क्लियर है आपका। तो यहाँ पे देख सकते हो आपका जो नेगेटिव पोलैरिटी है वो पी टाइप से कनेक्ट हो रही है, ठीक है। तो ऐसा होता है तब क्या होता है कि डायोड आपका रिवर्स बायस होता है, यानी कि ये डायोड आपका रिवर्स बायस हो गया, ठीक है, ये डायोड भी इस केस में आपका रिवर्स बायस्ड हो गया, क्लियर है। अब देखो दूसरा जब देखते हैं यहाँ पे ये पॉजिटिव पोलैरिटी है, ठीक है, पॉजिटिव पोलैरिटी मतलब करंट फ्लो हो रहा होगा, ठीक है, करंट को जिस टाइप में आपका डिवाइड हो रहा होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो ये आपका कौन सा मटेरियल है, एन, ये पी, सेम यहाँ पे भी ये एन, ये पी। तो एन के अंदर देखो यानी एन टाइप में आपका करंट एन साइड से एंटर हो रहा है आपके डायोड में, तो ये कैसा हो गया, रिवर्स बायस हो गया, ठीक है, यानी ये भी रिवर्स बायस और ये भी आपका रिवर्स बायस हो गया, ठीक है। यानी कि क्या हो गया, सिंपल ऑल डायोड, यानी जितने भी मेरे डायोड हैं, ठीक है, सर्किट में सारे के सारे ही आपके रिवर्स बायस्ड हो गए, ठीक है। तो अगर मैं सर्किट बनाता हूँ तो कुछ इस टाइप का आपका बन जाएगा। देखो ये आपका सारे रिवर्स कर देते हैं, ठीक है, इनको, ये भी आपका रिवर्स, ठीक है, यहाँ से आपका ये रेजिस्टेंस, यहाँ से आप ये सप्लाई दे रहे हो वाई जेड, ठीक है, यानी आपका यहाँ से ये कनेक्टेड है, देन यहाँ पे एक हमारा रेजिस्टेंस लग रखा है, ये हमारा हो गया रेजिस्टेंस, ठीक है। यहाँ तक मेरे को वोल्टेज क्या चाहिए, यहाँ पे ये डब्लू, ठीक है, यहाँ पे मेरे को ये चाहिए एक्स। तो देख सकते हो डब्लू और एक्स के बीच में कुछ भी वोल्टेज नहीं है, ठीक है, सारी ब्रांच ओपन है, कहीं से भी वोल्टेज तो इसको कुछ मिलने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस केस में जो आपका वोल्टेज होगा यानी वी डब्ल्यू एक्स के बीच में, ठीक है, सिंबल क्या हो जाएगा, जीरो वोल्ट। अब हम चेक करते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए, तो इसको रफ कर देते पहले, ठीक है, ये आपका रफ कर लेते हैं, फिर चेक करते हैं इसमें क्या होगा इस केस में।
तो देखो नेगेटिव हाफ साइकिल मतलब ये आपकी नेगेटिव हो गई और ये आपकी पॉजिटिव पोलैरिटी हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये पॉजिटिव पी से कनेक्टेड है और यहाँ पे भी ये पॉजिटिव पी से कनेक्टेड है, यानी कि जो नीचे ये जो दोनों डायोड है ये आपके इस केस में क्या हो गए, फॉरवर्ड बायस हो गए, ठीक है। यानी ये भी फॉरवर्ड और ये भी फॉरवर्ड। अब देखो यहाँ पे ये नेगेटिव है, नेगेटिव का मतलब करंट ऐसे ऐसे आ रहा होगा नीचे की तरफ, ठीक है। तो करंट ऑब्वियस बात है यहाँ से ई से आया होगा दोनों साइड से, ठीक है, और इसमें एंटर हुआ होगा, यानी एन साइड से करंट बाहर आ रहा है, यानी कि यहाँ पे पी साइड में करंट गया होगा, ठीक है। तो ये आपका कैसे हो गया डायोड, ये आपका फॉरवर्ड बायस हो गया और ये भी आपका फॉरवर्ड बायस हो गया, यानी इस केस में सारे डायोड आपके फॉरवर्ड बायस्ड है। तो इस केस में आपका जो सर्किट बनेगा ये सिंपल सारे डायोड को आप क्या कर देंगे, शॉर्ट सर्किट कर देंगे, ठीक है, बिकॉज सारे फॉरवर्ड बायस में। ये आपका हो गया वाई जेड, ठीक है, यहाँ से ये आपका एक और डायोड है, ये भी आपका फॉरवर्ड, देन यहाँ से एक और डायोड, ये भी आपका फॉरवर्ड, ठीक है, यहाँ से ये कनेक्टेड कर देंगे, देन ये आपका हो जाएगा रेजिस्टेंस। यहाँ पे देखो ये आपका वोल्टेज था वाई जेड, ठीक है, और ये आपके पॉइंट है डब्लू और यहाँ पे ये पॉइंट है एक्स, टू एक्स। तो यहाँ पे आप सिंपल देख के बता सकते हो जो डब्ल्यू एक्स के बीच में V X V W X voltage है ये आपका जीरो है, ठीक है। कैसे, देखो अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो आप सिंपल देखो यहाँ पे भी तो इनको शिफ्ट कर सकते हो। मान लेते हैं ये आपका डब्लू पॉइंट है और ये पॉइंट आपका एक्स है, तो ये पूरी एक क्या हो गई ब्रांच, ठीक है, पूरी क्या है शॉर्ट सर्किट ब्रांच है, ठीक है, यानी कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ना कोई रेजिस्टेंस वगैरह कुछ भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा, तो यहाँ पे कुछ भी वोल्टेज ड्रॉप वगैरह कुछ भी नहीं होने वाला, क्लियर है चीज़। तो क्या हो जाएगा सिंपल जीरो वोल्टेज, यानी कि वी डब्ल्यू ऑफ एक्स, ठीक है, यहाँ पे भी वोल्टेज क्या हो गया जीरो, यानी कि हमें पॉजिटिव हाफ साइकिल में भी जीरो वोल्टेज मिल रहा है और नेगेटिव हाफ साइकिल में भी जीरो वोल्टेज मिल रहा है, यानी आपकी जो सप्लाई वोल्टेज है, ठीक है, इसमें किसी भी टाइम पीरियड पे चेक कर लो, हर टाइम पीरियड पे हमारा वोल्टेज क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, यानी zero for all T. Clear है चीज़, बिकॉज आपका जो इनपुट सप्लाई है वो कंटिन्यूसली साइनोसॉइडल चेंज होता रह रहा है टाइम के साथ। किसी भी टाइम पे देख लो आपका जो डायोड है, ठीक है, या फिर जो सर्किट है उसमें जो वोल्टेज होगा वी डब्ल्यू एक्स वो हमेशा जीरो ही होगा। क्लियर है चीज़। Assuming that the diodes in the given circuit are ideal, the voltage V naught is, आपके डायोड आइडियल है, हमें बताना है कि वोल्टेज क्या होगा वी नॉट, ठीक है। तो पहले यहाँ पे पोलैरिटी चेक करते हैं, ये प्लस ये माइनस, ठीक है, ये पी टाइप ये एन टाइप, तो करंट ऑब्वियस बात ऐसे फ्लो होगा, तो ये डायोड तो आपका फॉरवर्ड हो गया, ठीक है, तो फॉरवर्ड मतलब शॉर्ट सर्किट। यहाँ पे देखो ये आपका पी टाइप, ये पे एन टाइप, ठीक है। अब ये जो नेगेटिव है, नेगेटिव आपका किससे, पी टाइप से कनेक्टेड है, यानी कि ये कैसा हो गया, ओपन सर्किट हो गया, ठीक है, ये डायोड, ठीक है, रिवर्स बायस हो गया ना। तो यहाँ से सिंपल अगर मैं सर्किट को वापस बनाता हूँ, ये मेरा शॉर्ट सर्किट, ठीक है, देन ये मेरा एक टेन किलो ओम, ये मेरा दूसरा टेन किलो ओम, ठीक है। बाकी आगे ओपन सर्किट है तो बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ से ये वोल्टेज हमारा है टेन वोल्ट है, ये हमारा हो गया टेन वोल्ट, ठीक है। ये आपका है टेन किलो ओम, ये भी हमारा है टेन किलो ओम, ठीक है। सिंपल यहाँ पे हमें क्या निकालना है, वी नॉट वोल्टेज निकालना है। तो दोनों रेजिस्टेंस सीरीज में, तो सिंपल जो वोल्टेज आपका डिवीजन रूल है वो आप लगा सकते हो, यानी टोटल वोल्टेज कितना टेन वोल्ट, जिसके अक्रॉस निकाल रहे हो वो रेजिस्टेंस यानी टेन किलो ओम, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल रेजिस्टेंस यानी ten kilo ohm plus ten kilo ohm. तो ये आपको मिल गया देखो टेन इंटू टेन किलो, ठीक है, डिवाइडेड बाय ट्वेंटी किलो ओम, ठीक है। तो किलो ओम से किलो ओम तो यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आपका कितना आ जाएगा, ये गया टू टाइम्स, टू से ये टेन गया फाइव टाइम्स, यानी आपका जो आउटपुट वोल्टेज है वी नॉट, ये आपका आ गया फाइव वोल्ट, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। तो देखो अगला क्वेश्चन है, what are the states of the three ideal diode of the circuit shown in the figure, ठीक है। तीन डायोड दे दिए सर्किट में, इनके हमें स्टेट बतानी है कि कौन सा ऑन होगा कौन सा ऑफ होगा। क्लियर है चीज़। देखो आपका जो ये टेन वोल्ट का सोर्स है, ठीक है, टेन वोल्ट का सोर्स है, इसमें से थोड़ा बहुत वोल्टेज आपके वन ओम के अक्रॉस ड्रॉप होगा, देन आपको वोल्टेज सारा यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली पॉलरिटी दिख रही है, ये प्लस ये माइनस, तो यानी यहाँ पे जो भी वोल्टेज मिलने वाला है वो हमें कैसा मिलेगा, पॉजिटिव वोल्टेज ही मिलने वाला है। ये चीज़ क्लियर है। अब देखो ये अगर पॉजिटिव वोल्टेज मिलेगा, यानी कि ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, क्लियर है। और ये हमारा होता है पी टाइप, यहाँ पे होता है ये एन टाइप, ठीक है। तो ये जंक्शन कैसा हो गया एक तरह से, डी वन कैसा हो गया, बेसिकली फॉरवर्ड बायस हो गया, ठीक है। अब ऐसे अगर आप फाइव एम्पियर सोर्स को देखते हो, ठीक है, तो करंट आपका फाइव एम्पियर कुछ यहाँ से आ रहा है आपका फाइव एम्पियर, ठीक है। तो कुछ करंट आपका यहाँ पे नीचे जाएगा, ठीक है। बट जैसे आपने देखा कि ये आपका एन टाइप है, ये आपका पी टाइप है, अब एन टाइप के आपका करंट अंदर जा रहा है, तो ये कैसा हो गया एक तरह से रिवर्स बायस हो गया। तो इतना हमने देख के ये तो कंफर्म कर दिया कि डी वन और डी थ्री इनकी स्टेट तो हमने कंफर्म कर दी, बिकॉज देखो ये एकदम सोर्स के पास में कनेक्टेड है, इनका तो कंफर्म है कि यही नेचर रहने वाला है, यानी कि डी वन तो आपका कंफर्मली ऑन रहेगा, ठीक है, और जो डी थ्री है ये कंफर्म ही आपका ऑफ रहेगा। ये चीज़ क्लियर है आपकी। बाकी देखो अब ये फाइव एम्पियर नीचे तो जाने वाला नहीं है, आगे ही जाएगा, ठीक है, यहाँ पे चला जाएगा फाइव एम्पियर। और तो फाइव एम्पियर में से कुछ पोर्शन आपका यहाँ पे चला जाएगा, कुछ पोर्शन यहाँ पे चला जाएगा और कुछ पोर्शन आपका यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है चीज़। तो यहाँ पे देखो जो डी टू है, ठीक है, तो डी टू में जो करंट आपका कैसे फ्लो हो रहा है, एन टाइप के मटेरियल के इनसाइड जा रहा है, ठीक है, एन के अंदर जा रहा है ना करंट। तो यानी यहाँ से डी टू हमें क्या पता चला, पहले हमें लग रहा था कि फॉरवर्ड बायस है बिकॉज यहाँ पे पॉजिटिव पोलैरिटी थी और पॉजिटिव पॉजिटिव से कनेक्टेड है, बट हमने जैसे करंट की डायरेक्शन देखी यहाँ पे करंट आपका एन टाइप के अंदर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि डी टू हमारा कैसा हो गया, ऑफ हो गया, ठीक है, डी टू हमारा ऑफ हो गया। अब ऊपर से जो करंट आपका आ रहा है, ठीक है, वन ओम के थ्रू, ये कुछ ऐसे स्प्लिट होगा, ठीक है, यहाँ से यानी यहाँ से, यानी इस केस में भी देखो डी वन में जो करंट फ्लो हो रहा है वो पी टाइप में जा रहा है मटेरियल, ठीक है, पहले पी में जा रहे हैं, तो डी वन तो कन्फर्म ही हो गया कि चाहे ये सोर्स हो चाहे ये सोर्स हो, डी वन तो आपका फॉरवर्ड बायस ही रहने वाला है। और यहाँ से हमने देखा डी थ्री भी आपका ऑफ ही रहने वाला है, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे कि D one on, D two off और डी थ्री ऑफ, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है चीज़। For the circuit shown in the figure A, the V I characteristic of the circuit using ideal component is given by curve A in figure B. ठीक है, आपको फिगर बी दे दिया, इसमें कर्व ए किसको रिप्रेजेंट करता है, इसके आप कैरेक्टरिस्टिक को, ठीक है। तो बताइए कि ये जो आपका फिगर है, ठीक है, ये जो आपका दे रखा है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी ये पूछिए हमें, ठीक है ना ये चीज़। तो देखो ये आपका क्या है, देखो ये पी, ये आपका एन टाइप, ठीक है, ये आपकी पॉजिटिव, ये आपकी नेगेटिव, क्लियर है चीज़। अब जरा यहाँ पे समझो ध्यान से, ठीक है, ये करंट आपका कुछ पी टाइप में जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम देख के एक बार बता सकते हैं कि आपका एक कैसे फॉरवर्ड बायस के लिए, ठीक है, और इसके लिए हमें कैरेक्टरिस्टिक दे रखी है ये वाली कर्व है। तो देख भी सकते हो जब फॉरवर्ड बायस आप बनाते हो तो कैरेक्टरिस्टिक कुछ आपकी इस टाइप की बनती है, ठीक है। और ये जो वोल्टेज होता है आपका, ठीक है, इसको हम बोलते हैं नी वोल्टेज। क्लियर है चीज़। तो देखो अब हमें बतानी है इसके लिए, तो यहाँ पे हमने क्या किया, डायोड को उल्टा कर दिया और ये जो वोल्टेज था डायोड के अक्रॉस वी डी, इसकी भी पोलैरिटी हमने चेंज कर दी। क्लियर है, यही किया हमने। तो इस केस में सिंपली क्या हो गया, पोलैरिटी हमने क्या कर दी, डायोड को उल्टा कर दिया ना, और करंट तो भी वही डायरेक्शन है, तो हम क्या बोल सकते हैं, ये डायोड आपका हो गया रिवर्स बायस में, ठीक है, रिवर्स बायसिंग होगी ना इसकी। तो अब इस केस में क्या बोलेंगे कि लीकेज करंट आपका फ्लो होगा, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं रिवर्स बायस में आपका कैसा होता है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक आपकी ऐसे पीछे की तरफ बनती है, ठीक है, आपने बना भी रखी होगी जो डायोड की कैरेक्टरिस्टिक होती है, ठीक है। जैसे उसमें देखो फॉरवर्ड में हम कुछ इस टाइप की आपकी बनाते हैं, ठीक है, और रिवर्स में हम कुछ इस टाइप की बनाते हैं। तो ये आपका हो गया कर्व ए, ठीक है, ये आपका हो गया कर्व सी, ठीक है। तो आपका जो ये फिगर सी है इसके लिए जो कर्व बनेगा वो कौन सा बनेगा, ये वाला बनेगा, ठीक है, कर्व सी, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है चीज़। सिंपली यहाँ पे डायोड की पोलरिटी वगैरह सब उल्टा कर दिया तो रिवर्स बायस में हो गया ये diode. The equivalent circuit of a diode during forward bias and reverse bias condition are shown in the figure, ठीक है। आपको देखो सिंपल एक डायोड दे रखा है, जैसे देखो ये एक डायोड है, ठीक है, ये प्रैक्टिकल डायोड है, ठीक है ना, बिकॉज देखो यहाँ पे ये आपका इसका कट इन वोल्टेज हो गया, ठीक है, कट इन वोल्टेज, और ये इसका हो गया फॉरवर्ड रेजिस्टेंस आर एफ। ये चीज़ क्लियर है आपकी। अब देखो हमें आपको एक सर्किट दे रखा है, ठीक है, ये बी वाला जो है ना ये आपका सर्किट है। अब हमें बताना है if such a diode is using clipper circuit of the figure given above The output V naught of the circuit will be, आपका आउटपुट क्या होगा वी नॉट, ये हमें बताना है, ठीक है चीज़। तो यहाँ पे पहले आपको बेसिक चीज़ पता होनी चाहिए डायोड के बारे में। जैसे देखो आपका अगर कोई डायोड ऐसे कनेक्टेड है, ये जैसे मान लेते हैं आपका कोई डायोड है, ठीक है, और इसके साथ मैंने कोई बैटरी जोड़ दी, पोलैरिटी कुछ इस टाइप में, ठीक है, ये आपका कुछ सर्किट है, इस टाइप का डायोड का आपका सर्किट दे दिया, ठीक है। तो देखो ये जो डायोड है इस क्वेश्चन का ही ले लेते हैं, क्वेश्चन में ये फाइव वोल्ट दे रखा है, ठीक है। अब जो डायोड है यहाँ पे कटिंग वोल्टेज वगैरह कुछ भी नहीं दिया, तो ये हमें खुद कंसिडर करके चलना पड़ेगा, ठीक है। कटिंग वोल्टेज लेंगे हम पॉइंट सेवन वोल्ट। तो देखो इस सर्किट को आप कुछ इस टाइप में बना सकते हो। ये देखो ये पॉजिटिव है, ये आपका एन टाइप मटेरियल, तो पॉजिटिव मतलब यहाँ पे पॉलिटी पॉजिटिव होगी। देन ये आपका पॉजिटिव फाइव वोल्ट का सोर्स हो गया, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं पॉइंट सेवन वोल्ट, इसको हम लिखते हैं फाइव वोल्ट, ठीक है। तो जो टोटल वोल्टेज हो गया यहाँ पे, जो टोटल वोल्टेज दोनों देख सकते हो सेम पोलैरिटी में कनेक्टेड है, तो ये आपका हो गया फाइव पॉइंट सेवन वोल्ट। तो इस फाइव पॉइंट सेवन वोल्ट का मतलब क्या हुआ कि इस डायोड को अगर आपको फॉरवर्ड बायस में रखना है तो आपको वोल्टेज यहाँ पे कितना देना पड़ेगा, फाइव पॉइंट सेवन वोल्ट देना पड़ेगा, तभी ये डायोड आपका फॉरवर्ड बायस में होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझनी है यहाँ पे। तो देखो हमें कंडीशन तो पता चल गई कि डायोड ऑन कब होगा, ठीक है। फाइव पॉइंट सेवन वोल्ट देंगे तो आपका डायोड ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब देखो एस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं उनमें सबसे पहला स्टेप आपको क्या करना है कि ये जैसे हम थेवेनिन इक्विवेलेंट निकालेंगे डायोड के अक्रॉस, ठीक है। आपका ये कंप्लीट एक डायोड वाला सर्किट है, ठीक है, तो इसको रिमूव कर देंगे। देन यहाँ पे हम निकालेंगे वोल्टेज कितना होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं इसको हम वी ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये वोल्टेज देखो कैसे निकालेंगे, ये आपका हो गया क्वालिटी, ठीक है, आपके जो सप्लाई वोल्टेज है। देन ये आपका टेन किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, ये आपका एक्स पॉइंट हो गया। देन ये आपका हो गया टेन किलो ओम, क्लियर है। देन ये भी आपका टेन किलो ओम है, टेन किलो ओम, ठीक है। और यहाँ पे मेरे को वोल्टेज निकालना है वी ऑफ एक्स, ठीक है। सप्लाई वोल्टेज है हमारा टेन साइन ओमेगा टी, ठीक है, दे रखा है क्वेश्चन में। अब देखो अगर मेरे को वी एक्स निकालना है तो मैं सिंपल ऐसे निकाल सकता हूँ ईजिली, ठीक है। ये मान लेते हैं वी आई इनपुट वोल्टेज, तो जो मेरा वी एक्स होगा, ठीक है, दोनों रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्टेड है, दोनों रेजिस्टेंस की वैल्यू सेम है, तो मैं सिंपली बता सकता हूँ कि इनपुट वोल्टेज हमारा आधा आधा बढ़ जाएगा। मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि V I divided by two, तो ये कितना आ जाएगा ten sine omega T, ten sine omega T divided by two, ठीक है। तो यहाँ से जो मेरा वी एक्स वोल्टेज आया ये मेरा आ गया फाइव साइन ओमेगा टी, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को वी एक्स मिल गया। अब देखो हमने वी एक्स निकाल लिया, ठीक है। अब देखो अगर मैं वी एक्स का आपका सिंपल जो ग्राफ बनता है, ठीक है, वो अगर वेव फॉर्म इसकी बनाता हूँ मैं, तो ये मान लेते हैं वी एक्स की वेव फॉर्म है, मैक्सिमम वोल्टेज फाइव वोल्ट है, मैक्सिमम फाइव वोल्ट जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस टाइप की बनेगी, ये आपका बन जाएगा पॉजिटिव का फाइव वोल्ट, ठीक है, एंड ये आपका बन जाएगा माइनस का फाइव वोल्ट, ठीक है। तो अगर मैं वी एक्स की, ठीक है, वी एक्स नोड पे जो है वोल्टेज की मैक्सिमम वैल्यू लिखता हूँ तो कितनी जा सकती है, फाइव वोल्ट जा सकती है, ठीक है, इससे ज़्यादा तो नहीं जाने वाली। तो हमने देखो स्टार्टिंग में हमने कंडीशन निकाल दी थी, अगर आपको डायोड को ऑन करना है तो आपका वोल्टेज क्या होना चाहिए, 5.7 वोल्ट होना चाहिए, ठीक है, या फिर इससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी आपका डायोड ऑन होगा। क्लियर है? बट हमने यहाँ पे देखा बिकॉज आपका जो वी एक्स है, यानी जो डायोड जिस नोड से कनेक्टेड है, ठीक है, ये आपका डायोड है, इस नोड से कनेक्टेड है। इस नोड में हमने देखा कि वोल्टेज हमारा आ रहा है फाइव वोल्ट, बट डायोड को ऑन करने के लिए वोल्टेज ही हमें फाइव पॉइंट सेवन चाहिए, तो वी एक्स की वैल्यू आपकी लेस देन फाइव पॉइंट सेवन वोल्ट है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या बोलेंगे कि आपका जो डायोड है, ठीक है, डायोड ये आपका ऑफ रहेगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। तो डायोड अगर आपका ऑफ हो गया तो अगर मैं अब इसको बनाता हूँ सर्किट को अगेन, तो कुछ इस टाइप का आपका सर्किट बनेगा। देखिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आपका वोल्टेज है, ठीक है, आउटपुट वोल्टेज पूछा था हमने, देखो आउटपुट वोल्टेज और जो वी एक्स है सेम ही तो चीज़ है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें क्या पता चला कि हमारा जो आउटपुट वोल्टेज है वो वी एक्स के इक्वल ही होगा, ठीक है। तो हमें पूछिए आउटपुट वोल्टेज की वेव फॉर्म, तो जो वी एक्स की वेव फॉर्म है वही आउटपुट वोल्टेज की वेव फॉर्म होगी। तो वी एक्स की वेव फॉर्म आपकी ये वाली है, ठीक है, तो आउटपुट वोल्टेज की वेव फॉर्म भी आपकी यही होगी, ठीक है, यानी कि फाइव वोल्ट ऊपर फाइव वोल्ट नीचे, ठीक है। तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। The figure shows a network in which the diode is an ideal one. The terminal VI characteristic of the network is given by. आपको इसकी VI characteristic बतानी है इस पर्टिकुलर सर्किट की, ठीक है। तो हमारा इनपुट वोल्टेज है V, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा ये है P टाइप, ये है N टाइप, ठीक है। और ये जो बैटरी है यहाँ पे, ये बैटरी है, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है आपका। तो हमने देखा कि हमारा जो पॉजिटिव है ये आपका एन टाइप से कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखते हैं हम सिर्फ ये इतनी चीज़ देखते हैं तो हमें पता चलता है कि फाइव वोल्ट की वजह से आपका डायोड रिवर्स बायस में, बट ऐसा हम कंफर्म नहीं बोल सकते बिकॉज हमारा इनपुट वोल्टेज अगर फाइव वोल्ट से ज़्यादा हो गया तो ये फॉरवर्ड बायस हो जाएगा ना, तो इसलिए हमें कंडीशंस चेक करनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखो पहले हम चेक करते हैं, अगर आपका जो इनपुट वोल्टेज है, ठीक है, इसकी वैल्यू अगर आपके फाइव वोल्ट से ज़्यादा हो गई, ठीक है, तो अगर फाइव वोल्ट से ज़्यादा हो गई, एक सेकंड पहले हम चेक करते हैं लेस देन के लिए, अगर फाइव वोल्ट से कम हो गई तो आपका जो डायोड है वो कैसा हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, ठीक है, यानी वो कैसा हो गया, रिवर्स बायस हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ओपन सर्किट की तरह काम करेगा। जब ओपन सर्किट होगा तो आपका सर्किट कुछ इस टाइप में बनेगा, यानी ये आपका ओपन सर्किट, ठीक है, और ये आपकी फाइव वोल्ट की बैटरी, और यहाँ से आपका इनपुट वोल्टेज है वी, ठीक है, ये आपका सिंपल सर्किट है। तो इस केस में अगर करंट मैं निकालता हूँ तो देख के पता चला ओपन सर्किट है तो करंट हमारा जीरो हो जाएगा, इस केस में हमारा करंट मिल गया हमें जीरो, ठीक है। तो दूसरा केस लेके चलते हैं, इफ अगर आपका जो इनपुट वोल्टेज है आप दे रहे हो ग्रेटर देन फाइव वोल्ट, यानी फाइव वोल्ट से अगर ज़्यादा दे रहे हो तब आपका जो डायोड है, ठीक है, डायोड आपका ऑन हो जाएगा, ठीक है। ऑन का मतलब होता है फॉरवर्ड बायस, यानी कि शॉर्ट सर्किट से काम करेगा, ठीक है। तो इस केस में अगर मैं सर्किट बनाता हूँ तो कुछ इस टाइप में बनेगा, ठीक है, डायोड शॉर्ट, ये आपकी फाइव वोल्ट की बैटरी, ठीक है, देन ये आपका सप्लाई वोल्टेज, ये आपका है टू ओम, ये आपका है फाइव वोल्ट, ठीक है। यहाँ पे ये वोल्टेज हो गया वी, इसमें मान लेते हैं करंट आपका फ्लो हो रहा है आई, ठीक है, तो इस करंट की वैल्यू निकालूंगा तो क्या आएगी, वी माइनस टू आई, ठीक है, माइनस फाइव इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से करंट की वैल्यू चाहिए ना मेरे को, ठीक है, तो पहले वोल्टेज लिखते हैं एक बार, वोल्टेज इक्वल्स टू, ठीक है, ये आपका आ जाएगा देखो फाइव प्लस टू आई, ठीक है। तो थोड़ा और रीअरेंज करते हैं, ये आपका आ गया टू आई प्लस फाइव, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। सिंपल मैंने ये इक्वेशन लिखी है, ठीक है। अब देखो फर्स्ट केस में हमें को मिला जीरो, तो सेकंड केस के लिए वी आई कैरेक्टरिस्टिक बनेगी, ठीक है। फर्स्ट में तो ऑलरेडी जीरो मिल रहा है, क्लियर है। तो देखो यहाँ पे अगर मैं इसको सिंपल कंपेयर करता हूँ y equal m x plus c से, ठीक है। तो ये एक सिंपल क्या है, एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है, ठीक है। तो इससे अगर इन दोनों को मैं कंपेयर करता हूँ तो मैं सारी वैल्यूज़ वगैरह निकाल सकता हूँ, ठीक है, डायरेक्ट। तो वी आई कैरेक्टरिस्टिक बनेगी, यानी मेरा एक्स एक्सिस पे तो होगा करंट, ठीक है, और वाई एक्सिस पे मेरा होगा वोल्टेज, यहाँ तक ठीक है। स्लोप मेरा कितना होगा टू, ठीक है, और मेरा जो सी की वैल्यू यानी कांस्टेंट जो है वो क्या होगा, फाइव होगा, ठीक है। तो स्लोप देखो टू किस किस में दे रखा है, बी में दे रखा है, सी में दे रखा है और डी में दे रखा है, ठीक है ये चीज़। और देखो डी में लेकिन करंट मेरे को नेगेटिव दे रखा है, तो डी भी मेरा नहीं होने वाला और ए भी मेरा नहीं होने वाला, ठीक है, या तो बी होगा या सी होगा, ठीक है, बिकॉज दोनों में स्लोप आपका टू टू दे रखा है, ठीक है इतना। अब देखो जो बी ऑप्शन है इसमें मेरा करंट क्या जा रहा है, नेगेटिव में जा रहा है, करंट मेरा कभी भी मेरे को नेगेटिव नहीं मिल रहा, ठीक है, पॉजिटिव करंट ही मिल रहा है हर बार, तो आपका बी ऑप्शन भी गलत आंसर हो गया, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा, बिकॉज करंट हमारा क्या है, करंट हमें मिल रहा है पॉजिटिव करंट मिल रहा है, ठीक है, नेगेटिव करंट कभी नहीं मिल रहा, इसलिए हम क्या बोलेंगे, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर है, बिकॉज स्लोप वगैरह हम सब यहाँ से कंपेयर करके इजीली निकाल दिया। तो ये हमारी होती है सी की वैल्यू, ठीक है, ये हमारा हो गया वाई, ये हमारा हो गया एक्स और ये हमारा हो गया स्लोप। क्लियर है चीज़। तो देखो आपका अगला क्वेश्चन है, assuming the diode D one and D two of the circuit shown in the figure to be ideal ones, the transfer characteristic of the circuit will be, ठीक है, आपका डी वन ये रहा और डी टू आपका ये रहा, ठीक है, दो डायोड दे रखे। अब हमें बताना है इनकी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक यानी इनपुट और आउटपुट वोल्टेज के बीच में रिलेशन बताना है, ठीक है। तो देखो मैंने आपको बता रखा है कि जब भी आपका कुछ इस टाइप में आपको दे रखा हो, यानी डायोड के साथ एक बैटरी दे रखी है, ठीक है, तो इसमें पहले क्या करो, जिस नोड से ये कनेक्टेड है उस नोड पे आप पहले वोल्टेज निकालिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वोल्टेज मान लेता हूँ वी ऑफ एक्स, ठीक है। तो पहले आप वी ऑफ एक्स की वैल्यू निकालेंगे, फिर हम फर्दर इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब देखो इसको निकालेंगे कैसे, पहले जितने भी आपके डायोड है, ठीक है, उन सबको आप रिमूव कर दो, ठीक है। तो डायोड को रिमूव करेंगे, पहला स्टेप आपका ये है, बिकॉज देखो ये सिम एकदम थेवेनिन इक्विवेलेंट कैसे निकालते थे, जैसे कि लोड के अक्रॉस मैंने आपको बोला थेवेनिन इक्विवेलेंट निकालो, तो उस लोड को आप रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो वैसे हम को आप रिमूव कर रहे हो, देन यहाँ से आप क्या निकाल रहे हो, सिंपल वी एक्स की वैल्यू। तो देखो सारे डायोड को रिमूव करते ये कैसे हो जाएंगे, ये आपका एक डायोड रिमूव हो गया, ठीक है, ये आपका रेजिस्टेंस हो गया, ये आपका टेन वोल्ट हो गया, क्लियर है। देन यहाँ पे ये अगेन ये वाला डायोड भी आपका ओपन कर दिया हमने, देन आपका ये फाइव वोल्ट की बैटरी हो गई, ठीक है। देन यहाँ पे आपका ये रेजिस्टेंस है। अब देखो ध्यान से देखो रेजिस्टेंस को ध्यान से देखना, ठीक है। रेजिस्टेंस की वैल्यू इसने कितनी दी, R L equal to infinite, और इनफाइनाइट का रेजिस्टेंस इनफाइनाइट कब होता है, जब आपका सर्किट ओपन होता है, यानी कि ये सर्किट यहाँ पे क्या है, ओपन है। ये चीज़ आपकी क्लियर है ना। तो देखो हमें ये वाला वोल्टेज निकालना है वी ऑफ एक्स, ठीक है। तो ये टेन वोल्ट है, ये फाइव वोल्ट है और ये टू ओम है, ठीक है। अब देखो कहीं पे भी सर्किट अपना क्लोज नहीं है, ठीक है, सब जगह से ओपन है। तो एक चीज़ तो पता चल गई कि करंट कहीं पे भी फ्लो नहीं हो रहा, और करंट फ्लो नहीं हो रहा तो टू ओम के अक्रॉस कुछ भी ड्रॉप नहीं होगा, यानी ये जो वी एक्स है इसकी वैल्यू डायरेक्ट ये टेन वोल्ट मिल जाएगी। फाइव वोल्ट क्यों नहीं मिली, बिकॉज यहाँ पे ओपन है, ठीक है। तो हमने सिंपल सर्किट को एनालाइज करके वी एक्स की वैल्यू मिल गई हमें टेन वोल्ट। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो मैंने टेन वोल्ट की वैल्यू क्यों निकाली, इसको ज़रा समझना आप। देखो इनपुट वोल्टेज मैं दे रहा हूँ यहाँ पे वी आई, ठीक है, और मैंने यहाँ पे वोल्टेज निकाल दिया, ठीक है, कितना, टेन वोल्ट, ठीक है। अब देखो ये जो टेन वोल्ट है, ये फाइव वोल्ट है, इनकी वजह से भी तो इस डायोड पे फ़र्क पड़ेगा और इनपुट वोल्टेज की वजह से भी फ़र्क पड़ेगा, यानी कोई ऑन में हो सकता है, कोई ऑफ में हो सकता है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों वोल्टेज को, यानी टेन वोल्ट को और इनपुट वोल्टेज को, इन दोनों को कंपेयर करते हुए चलेंगे और चेक करेंगे कि कौन सा डायोड ऑन है और कौन सा डायोड ऑफ है। ये चीज़ आपकी क्लियर है। इसलिए हम नोड वोल्टेज निकालने के लिए मैंने बोला है कि इस टाइप के क्वेश्चन में पहले आपको हमेशा नोड वोल्टेज फाइंड करना है, ठीक है। तो नोड वोल्टेज हमारा हो गया। अब चेक करते हैं जो डी टू डायोड है, ठीक है, डी टू जो डायोड है हमारा, वो देखो कुछ इस टाइप में आपका डी टू डायोड दे रखा है इसने, ठीक है। ये हमारा क्या है, डी टू डायोड, और नीचे ये आपकी फाइव वोल्ट की बैटरी है, ठीक है। और ये जो नोड है, इस नोड पे वोल्टेज कितना हमारा, टेन वोल्ट है। अब देखो टेन वोल्ट बढ़ा है या फिर फाइव वोल्ट बढ़ा है, ऑब्वियसली बात है टेन वोल्ट बढ़ा है, तो करंट कहाँ से फ्लो होता है हमेशा, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज साइड की तरफ, तो हमेशा करंट आपका ऐसे नीचे की तरफ फ्लो होगा। तो ये हमारी होती है एन साइड, ये होती है पी साइड। तो एन साइड में करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, अंदर की तरफ, तो डायोड कैसा हो गया आपका, ऑफ हो गया। ये चीज़ बेसिक क्लियर है आपकी। तो हमें पता चल गया जो डी वन है ये आपका हो गया रिवर्स बायस्ड, क्लियर है यहाँ तक। अब देखो फर्स्ट केस लेके चलते हैं, ठीक है। अगर आपका इफ आपका जो इनपुट वोल्टेज है, ठीक है, वी आई इनपुट वोल्टेज, इसकी वैल्यू कम है टेन वोल्ट से, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपका इनपुट वोल्टेज टेन वोल्ट से आपका कम अप्लाई कर रहे हो तो सर्किट में कैसे चेंज हो जाएंगे। देखो आपका जो डी वन है, ठीक है, ये आपका डी वन डायोड है, यहाँ पे आप वोल्टेज दे रहे हो वी आई, ठीक है, और यहाँ पे वोल्टेज हमने इस नोड पे ऑलरेडी वोल्टेज निकाल दिया टेन वोल्ट। तो अगर आपकी V I input voltage ten volt से कम है तो करंट आपका कुछ इस टाइप में फ्लो होगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में फ्लो हो गया तो ये तो कंफर्म हो गया कि डी वन आपका है वो ऑफ रहेगा, ठीक है, बिकॉज रिवर्स बायस होगी ना, एन टाइप जो एन मटेरियल है, एन साइड है, वहाँ से आपका करंट इन साइड की तरफ फ्लो हो रहा है, तो डी वन आपका ऑफ हो गया, ठीक है। और डी टू हमारा ऑलरेडी ऑफ है, हमने बता दिया मैंने, ठीक है, तो डी टू आपका ऑफ है, ठीक है। तो दोनों डायोड आपके ऑफ हो गए। तो इस केस में अगर आप सर्किट बनाते हो तो कुछ इस टाइप का आपका बनेगा। देखो ये ऑफ कर दिया, ये टू ओम का रेजिस्टेंस।
ये टेन वोल्ट की बैटरी, ठीक है, देन ये आपका डायोड, ये भी ऑफ आपका, तो ओपन सर्किट, ये फाइव वोल्ट की बैटरी, ठीक है, देन यहाँ पे आपका ये open circuit because R L यहाँ पे इनफाइनाइट है। तो यहाँ से अगर मैं आउटपुट वोल्टेज निकालता हूँ वी नॉट, देख सकते हो करंट कहीं पे भी फ्लो नहीं हो रहा, तो टू ओम के अक्रॉस कुछ भी ड्रॉप नहीं होगा। तो ये जो टेन वोल्ट है ये पूरा का पूरा मेरे को आउटपुट में मिल जाएगा, यानी मेरा जो आउटपुट वोल्टेज आया इस केस में, आउटपुट वोल्टेज मेरा आ गया टेन वोल्ट। क्लियर है ये बेसिक चीज़, ठीक है। ये तो हमारा हो गया पहला केस। दूसरा केस लेके चलते हैं, अगर आप इनपुट वोल्टेज को यानी वी आई को बढ़ा देते हो, यानी टेन वोल्ट से अगर ज़्यादा रखते हो तो क्या हो जाएगा आपके सर्किट में, ये चीज़ चेक करते हैं। तो देखो इस केस में अब आपका जो करंट है वो पी साइड से फ्लो होगा, यानी डी वन तो इस केस में हमारा ऑन हो गया, ठीक है, डी वन हमारा ऑन हो गया। अब देखो डी टू में ऑलरेडी हमने देखा कि नीचे ये फाइव वोल्ट है। अब आप अगर इनपुट वोल्टेज टेन वोल्ट से ज़्यादा दे रहे हो, यानी यहाँ पे क्या होगा, टेन वोल्ट से ज़्यादा होगा, तो वो ऑब्वियसली वो जो भी वो वैल्यू होगी फाइव वोल्ट से तो ज़्यादा ही होगी ना, ठीक है। तो डी टू अभी भी आपका ऑफ ही रहेगा, ये चीज़ आपकी क्लियर है। तो डी टू अभी भी आपका ऑफ ही है, ठीक है, तो डी टू ऑफ हो गया। तो इस केस में आप अगर इस सर्किट बनाते हो वापस, तो देखो ये हमारा शॉर्ट हो गया, ठीक है, ये हमारा टू ओम का रेजिस्टेंस, ये हमारी टेन वोल्ट की बैटरी, देन ये हमारा ओपन, ठीक है, ये आपकी फाइव वोल्ट की बैटरी, देन यहाँ से हम आउटपुट लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो सारी जो ब्रांच है वो पैरेलल में, तो साफ दिख रहा है यहाँ से कि जो इनपुट वोल्टेज है वो यू का यू हमें आउटपुट वोल्टेज में मिल रहा है, यानी कि हमारा इस केस में आउटपुट वोल्टेज हमें क्या मिला, इनपुट वोल्टेज के बराबर मिला। क्लियर है चीज़। तो देखो अगर इन दोनों को मैं प्लॉट करता हूँ, ठीक है, ट्रांसफ़र कैरेक्टरिस्टिक बोलिए, ट्रांसफ़र का मतलब कि इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज के बीच में रिलेशन हमें को बताना है। तो ये मेरा हो गया आउटपुट वोल्टेज, ये मेरा हो गया इनपुट वोल्टेज। क्लियर है। अब मैं लेके चल रहा हूँ टेन वोल्ट, तो मान लेते हैं यहाँ पे कहीं पे हमारा इनपुट वोल्टेज है, यहाँ पे टेन वोल्ट है, ठीक है, ये हो गया मेरा टेन वोल्ट। क्लियर है। देखो जब जब आपका इनपुट वोल्टेज टेन वोल्ट से कम है, आउटपुट वोल्टेज हमारा फिक्स है टेन वोल्ट मिलने वाला है, ठीक है। तो मान लेते हैं आउटपुट वोल्टेज हमारा यहाँ पे कहीं पे टेन वोल्ट है, तो यानी कि ये टेन वोल्ट हमें मिलेगा आउटपुट वोल्टेज, ठीक है, जब तक आपका इनपुट वोल्टेज टेन वोल्ट से कम है। क्लियर है यहाँ तक। अब देखो सिंपल टेन वोल्ट से कम था, अब जैसे टेन वोल्ट से ज़्यादा हो जाएगा आपका वोल्टेज क्या हो जाएगा, इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज सेम हो जाएंगे, यानी कि सेम मतलब एक ऐसे एक स्ट्रेट लाइन बनेगी, ठीक है, यानी जितना इनपुट वोल्टेज बढ़ाएंगे उतना आउटपुट वोल्टेज बढ़ेगा, ठीक है। तो ये आपका कुछ इस टाइप की आपकी ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक बनेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो आपकी ए कैरेक्टरिस्टिक है ये एकदम सेम है, ठीक है, तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है चीज़। In the circuit given below D one and D two ideal, which one of the following representation the transfer characteristic of the circuit, ठीक है, कौन सी आपकी रिप्रेजेंट करती है ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक इस पर्टिकुलर सर्किट के लिए, ये चीज़ क्लियर ये आपको बताना है। तो देखो सिंपल मैंने बता रखा है, जब भी कुछ इस टाइप का आपको दिखे तो पहला स्टेप आप क्या करिए, वो डायोड जिस भी नोड से कनेक्टेड है वहाँ पे आप वोल्टेज निकालेंगे, ठीक है। तो मैं वो वोल्टेज मान लेता हूँ वी ऑफ एक्स। लास्ट क्वेश्चन जैसे ये कुछ, देखो वी ऑफ एक्स निकालना है तो पहले डायोड को क्या करेंगे, सारे डायोड को हम रिमूव कर देंगे। देखो अब आपका सर्किट कुछ इस टाइप का बन जाएगा, ठीक है। ये हमने ओपन कर दिया, ठीक है। ये आपका सिक्स किलो ओम का रेजिस्टेंस, ये आपके टेन वोल्ट की बैटरी, देन यहाँ पे ये फोर किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है। देन ये यहाँ से कनेक्टेड हो गया, ये डायोड आपका ओपन हो गया, ये आपके फाइव वोल्ट हो गया, देन ये आपका आउटपुट टर्मिनल। यहाँ तक क्लियर है आपका। अब देखो ये आपका है सिक्स किलो ओम, ठीक है, ये आपका है फोर किलो ओम, ठीक है, ये आपका क्या था टेन वोल्ट। क्लियर है। मेरे को वोल्टेज क्या निकालना है, यहाँ पे निकालना है, ठीक है। यहाँ पे लिखो या फिर यहाँ पे लिखो या फिर यहाँ पे लिखो, ठीक है, सब जगह एक ही बात है। तो ये मेरे को निकालना है वी ऑफ एक्स, यहाँ तक क्लियर है। तो देखो लास्ट क्वेश्चन में क्या हो रहा था, करंट कहीं पे भी फ्लो नहीं हो रहा था, ठीक है, तो इसलिए हमने सीधा बोल दिया था कि आउटपुट वोल्टेज हमारा टेन वोल्ट मिल गया। बट यहाँ पे देखो इस लूप में करंट फ्लो होगा, ठीक है, तो यहाँ पे आपको साफ दिख रहा है कि सिक्स किलो ओम और फोर किलो ओम किससे सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, बिकॉज इस साइड कुछ भी करंट फ्लो नहीं हो रहा, जीरो एम्पियर है, ठीक है, और इस साइड ऑलरेडी ओपन है, तो ये पूरे सीरीज में हो गए सिक्स किलो ओम और फोर किलो ओम सीरीज में। और टोटल वोल्टेज यहाँ पे इस सर्किट में कितना है, इस लूप में टेन वोल्ट। तो सिंपल वोल्टेज डिवीजन लगा के मैं वी एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ। देखो वी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, V X equals to total voltage है मेरा टेन, निकालना मुझे किसके अक्रॉस है, फोर किलो ओम के अक्रॉस, तो फोर किलो ओम डिवाइडेड बाय दोनों रेजिस्टेंस ऐड, यानी सिक्स प्लस टेन यानी टेन किलो ओम, ठीक है। तो किलो से किलो कैंसिल, टेन से टेन कैंसिल, तो यहाँ से मेरे को वी एक्स की वैल्यू तो मिल गई सिंपली, ठीक है। ये मेरी आ गई फोर वोल्ट, यानी मैंने नोड वोल्टेज तो निकाल दिया, कितना आया फोर वोल्ट। यहाँ तक क्लियर है आपका। अब यहाँ पे देखो हमने ये वोल्टेज तो निकाल दिया फोर वोल्ट है, ठीक है। अब ऑब्वियस ही बात है कि फाइव वोल्ट आपका फोर वोल्ट से बड़ा है, तो करंट फ्लो होगा हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज की साइड, तो करंट आपका कुछ इस साइड में फ्लो होगा इस डायरेक्शन में ऐसे, ठीक है। तो ये आपकी पी साइड, ये आपकी एन साइड, यानी इनिशियली तो आपका डी टू क्या है अभी फिलहाल ऑन है, ठीक है, तो डी टू अभी फिलहाल फॉरवर्ड बायस है। तो इसमें भी फिलहाल केस लेके चलते हैं, ठीक है। फर्स्ट केस लेते हैं, अगर आपका इनपुट वोल्टेज है, ठीक है, वी आई, ये लेस देन आपका फोर वोल्ट है, ठीक है, जो नोड वोल्टेज है उससे कम लेके चलते हैं इनिशियली। तो देखो ये जो डी वन डायोड है यहाँ पे आपका हो गया फोर वोल्ट, ठीक है, और ये हमारा हो गया यहाँ पे वी आई। तो अगर वी आई की वैल्यू फोर वोल्ट से कम है तो करंट आपका कुछ ऐसे फ्लो होगा, ठीक है, और अगर ऐसे फ्लो होगा तो डी वन आपका ऑफ हो जाएगा, ठीक है, बिकॉज ये एन साइड है और ये पी साइड है, तो डी वन तो हमारा हो गया ऑफ, ठीक है, डी वन हमारा ऑफ हो गया, ठीक है। वैसे आपका देखो डी टू भी इस केस में क्या हो जाएगा, ऑफ हो जाएगा, ठीक है, because input voltage already four volt से कम ही है, तो डी टू आपका ऑफ ही रहने वाला है, बिकॉज फाइव वोल्ट ज़्यादा है, तो डी टू हमारा और डी टू इस केस में क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा, ठीक है। बिकॉज देखो इनपुट वोल्टेज हम क्या दे रहे हैं, फोर वोल्ट से कम दे रहे हैं, और फोर वोल्ट से अगर कम है तो वो वैल्यू ऑलरेडी फाइव वोल्ट से कम ही होगी, ठीक है। तो उस वजह से डी टू आपका क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा, ठीक है, बिकॉज फाइव वोल्ट ज़्यादा है और करंट आपका पी साइड पी साइड से एंटर हो रहा है, तो डी टू हमारे यहाँ से हो गया ऑन, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप सर्किट बनाते हो तो देखो पहले ये ऑफ हो गया, ये सिक्स किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, ये टेन वोल्ट की बैटरी, देन ये आपका फोर किलो ओम, ठीक है, देन ये आपका डी टू शॉर्ट, ठीक है, देन ये आपका फाइव वोल्ट की बैटरी, ये आपका है फाइव वोल्ट, ठीक है, और यहाँ पे हमें आउटपुट वोल्टेज मिलेगा। तो यहाँ पे आप सिंपल देख के बता सकते हो कि आउटपुट वोल्टेज किसके इक्वल है, फाइव वोल्ट के इक्वल है, बिकॉज दोनों पैरेलल है ना। तो यहाँ से हमें इस केस में तो आउटपुट वोल्टेज मिल गया फाइव वोल्ट, क्लियर है इतना। एंड दूसरा केस आपका क्या हो जाएगा, अगर आपका इनपुट वोल्टेज, ठीक है, इनपुट वोल्टेज हम क्या लेके चलते हैं, नॉर्मली लेके चलते ग्रेटर देन फोर वोल्ट, ठीक है, बट यहाँ पे देखो हम ग्रेटर देन फोर वोल्ट लेके नहीं चलेंगे, क्यों, देखो अगर आप ग्रेटर देन फोर वोल्ट लेके चलते हो तो इसका मतलब क्या होगा, फोर पॉइंट वन भी हो सकता है, फोर पॉइंट टू भी हो सकता है, फोर पॉइंट थ्री भी हो सकता है, ठीक है, ये सारी वैल्यूज हो सकती है। तो यहाँ पे देखो जरा, अगर जब तक मेरी वोल्टेज की वैल्यू, ठीक है, इनपुट वोल्टेज की वैल्यू इसकी फाइव वोल्ट तक नहीं होगी तब तक मेरा क्या होगा, डी टू ऑन ही रहने वाला है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको फोर वोल्ट ना लेके फाइव वोल्ट लेके चलते हैं, input voltage greater than five volt, ठीक है। तो इस केस में क्या हो जाएगा, देखो आपका जो डी वन है, ठीक है, इस केस में डी वन तो आपका ऑन हो जाएगा, ठीक है, डी वन आपका ऑन हो जाएगा बिकॉज ऑब्वियसली बात है इनपुट वोल्टेज आपका फाइव वोल्ट से बड़ा है, तो यहाँ पे तो फोर वोल्ट ही है ना इस नोड पे, तो फोर वोल्ट से ज़्यादा हो गया तो करंट आपका ऐसे फ्लो हो जाएगा और डी वन आपका ऑन हो जाएगा, ठीक है। और ऑब्वियसली बात है यहाँ पे फोर वोल्ट है, ठीक है, और यहाँ पे कितना है, फाइव वोल्ट है। अब देखो हम इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं ग्रेटर देन फाइव वोल्ट, तो फाइव वोल्ट ग्रेटर देन यानी कि यहाँ पे सिक्स वोल्ट भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो सिक्स वोल्ट अगर हुआ तो फाइव वोल्ट से तो ज़्यादा ही है ना, तो डी टू इस केस में क्या हो गया, ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो डी टू हमारा इस केस में हो गया ऑफ, तो डी टू जैसे ही ऑफ हो गया, ठीक है, तो अब इस केस में आपका जो सर्किट है वो देखो कुछ इस टाइप का बन गया, ये सिक्स किलो ओम, ठीक है, ये आपकी टेन वोल्ट की बैटरी, देन ये आपका फोर किलो ओम का रेजिस्टेंस, ठीक है, देन ये आपका ओपन, देन ये आपकी फाइव वोल्ट की बैटरी, ठीक है, देन ये आपका आउटपुट वोल्टेज। तो यहाँ पे साफ देख सकते हो जो इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं वो यू का यू हमें आउटपुट वोल्टेज में मिल रहा है, और सारी ब्रांच आपकी पैरेलल में, तो इस केस में हमें मिल गया input voltage equals to output voltage, ठीक है। तो अगर इसके लिए मैं कैरेक्टरिस्टिक बनाता हूँ तो कुछ इस टाइप की बनेगी, देखो लेट्स से ये आपका हो गया आउटपुट वोल्टेज, ये आपका हो गया इनपुट वोल्टेज, ठीक है। जब हमारा input voltage less than four volt है, ठीक है, तो मान लेते हैं यहाँ पे कहीं पे ये फोर वोल्ट है, ठीक है, तो इस केस में आउटपुट वोल्टेज कितना है, फाइव वोल्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा हो गया फाइव वोल्ट कहीं पे, तो यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है, फाइव वोल्ट, ठीक है। दूसरा हमने देखा जब ग्रेटर देन फाइव वोल्ट है, ठीक है। अब सिंस हमने देखो सेकंड ऑप्शन में क्या, सेकंड केस में क्या कंसीडर किया है, फाइव वोल्ट कंसीडर करके चल रहे हैं, ठीक है। बिकॉज देखो फर्स्ट केस में आप यहाँ पे लिया वी आई यानी input voltage less than five volt. अगर आप इसको लेस देन फाइव वोल्ट भी लेते हो तो भी आपका डी टू ऑन ही रहने वाला है, ठीक है, ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला बिकॉज ऑलरेडी यहाँ पे फाइव वोल्ट है और आप ले रहे हो फाइव वोल्ट से कम, तो अभी भी ये डी टू आपका क्या रहेगा, ऑन ही रहेगा, ठीक है। तो इसको हम देखो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं, तो इसको हम लेंगे फाइव वोल्ट, ठीक है। अब देखो जैसे आपका input voltage greater than five volt हो गया तो हमारा इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज सेम हो गया, तो सेम मतलब एकदम स्ट्रेट लाइन, ठीक है, कुछ इस टाइप आपकी बन जाएगी। ये आपकी क्या हो जाएगी, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका एग्जैक्टली मैच कर रहा है, देख सकते हो आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है चीज़। Zener regulator has an input voltage varying between 20 volt to 30 volt. The desired regulated voltage is 12 volt, while the load varies between 140 ohm and 10 kilo ohm. The maximum resistance in series with the unregulated source and Zener diode would be. देखो हमें क्या बताना है, मैक्सिमम आपका जो सोर्स रेजिस्टेंस होगा वो बेसिकली बताना है, ठीक है। देखो सिंपल पहले सर्किट बनाते हैं इसका। देखो हमारा अनरेगुलेटेड वोल्टेज है कुछ, ठीक है, ये आपका अनरेगुलेटेड वोल्टेज हो गया, ठीक है, प्लस माइनस। देखो ये जो वोल्टेज है, ठीक है, इसकी हमें सिंपल रेंज दे रखी है, ये आपका हो रहा है ट्वेंटी से थर्टी वोल्ट के बीच में वेरी हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा कोई एक जीनर डायोड है, ये हमारा हो गया जीनर डायोड, ठीक है, इस टाइप में होगा। और ये कितना वोल्टेज रेगुलेट कर रहा है, यानी प्लस माइनस ट्वेल्व वोल्ट ये रेगुलेट कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा एक हो गया ये लोड रेजिस्टेंस। अब इसने बोला जीनर डायोड और आपका अनरेगुलेटेड सोर्स के बीच में एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, तो हम बोल रहे हैं सोर्स रेजिस्टेंस, ठीक है। तो ये इनके बीच में सोर्स रेजिस्टेंस कनेक्ट हो गया। अब इसकी हमें क्या निकालनी है, मैक्सिमम वैल्यू, ठीक है। अब देखो सिंपल कनेक्ट कर लेते हैं पूरा सर्किट, तो ये हमारा कनेक्ट हो गया यहाँ तक, ठीक है आपका। अब देखो यहाँ से हमारा फ्लो होगा सोर्स करंट, ठीक है, यहाँ से हमारा फ्लो होगा लोड करंट, और यहाँ से हमारा फ्लो होगा जीनर डायोड के थ्रू जो करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। अब जो लोड रेजिस्टेंस है ये हमें दे रखा है वन फोर्टी ओम से लेके टेन किलो ओम, ठीक है इतना। अब देखो ये जो जीनर डायोड है ये ट्वेल्व वोल्ट को रेगुलेट कर सकता है, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे सिंपल एक ट्वेल्व वोल्ट आपका बैटरी लग जाएगी, ठीक है, ट्वेल्व वोल्ट रेगुलेट कर सकता है, तो ये आपका आ गया अपोजिट पोलैरिटी में ट्वेल्व वोल्ट, यहाँ तक क्लियर है। यानी कि इस नोड पे आपके वोल्टेज कितना है, ट्वेल्व वोल्ट है, यहाँ तक ठीक है। अब देखो जो सोर्स करंट होता है, ये रिलेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सोर्स करंट आपका होता है जीनर डायोड के थ्रू जो भी करंट फ्लो हो रहा है प्लस आपका जो भी लोड करंट है, ठीक है। ये आपका सोर्स करंट का सिंपल फॉर्मूला रहता है हमेशा। अब देखो आपका जो सोर्स करंट है, ठीक है, ये आपका रहता है कांस्टेंट, ठीक है, सोर्स करंट कांस्टेंट रहता है। अब कांस्टेंट कैसे रहेगा ये, देखो अगर आपका जीनर डायोड के थ्रू करंट है, इसकी वैल्यू मिनिमम है तो I L की वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है। और अगर आपकी जो जीनर डायोड के थ्रू करंट है इसकी वैल्यू अगर मैक्सिमम है, ठीक है, तो आपका जो लोड करंट है, ठीक है, वो क्या होगा, मिनिमम होगा, ठीक है। तभी आपका जो सोर्स करंट है वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये बेसिक आपको पता रहना चाहिए। अब देखो जो आइडियली जब बात करते हैं, ठीक है, आइडियली जब जीनर डायोड की हम बात करते हैं तो आइडियली क्या रहता है, जो आपका I Z minimum होता है, ठीक है, जीनर डायोड के थ्रू जो मिनिमम करंट होता है, या फिर इसको हम नी करंट भी बोलते हैं, आई नी करंट, ठीक है। आइडियली इसकी वैल्यू होती है जीरो, ठीक है, ये आपको पता रहनी चाहिए। तो यहाँ से देखो अगर मैं सोर्स करंट निकालता हूँ तो simple source current equal to आपका ये हो गया, देखो I Z minimum, ठीक है, प्लस आपका जो भी लोड करंट है I L, इसकी वैल्यू मैक्सिमम, ठीक है। अब सिंस कुछ मेंशन नहीं कर रखा इसने I Z minimum के बारे में क्वेश्चन में, तो हम इसको जीरो लेके चलेंगे। तो यहाँ से हमें मिल गया कि सोर्स करंट हमारा इक्वल है I Z of नहीं I L of, ठीक है, मैक्सिमम वैल्यू, यानी लोड करंट की मैक्सिमम वैल्यू, क्लियर है। तो देयरफॉर अब अगर मेरे को लोड करंट निकालना है, लोड करंट, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, सिंपल देखो 12 वोल्ट आपका लोड के अक्रॉस है, ठीक है, तो ये हमारा हो गया 12 वोल्ट, ठीक है, डिवाइडेड बाय, अब देखो यहाँ पे क्या आएगा, लोड रेजिस्टेंस। अब मेरे को लोड करंट चाहिए मैक्सिमम, तो लोड करंट मैक्सिमम कब मिलेगा, जब मैं लोड रेजिस्टेंस की मिनिमम वैल्यू लूँगा, ठीक है, because मेरे को रेंज दे रखी है ना, तो यहाँ से ये हो गया 12 और लोड रेजिस्टेंस की मिनिमम वैल्यू है 140 ओम, ठीक है, तो यहाँ से मेरे को ये मिल जाएगा zero point zero eight five seven ampere, ठीक है। अब देखो मेरे को लोड करंट मिल गया, यानी कि मेरे को सिंपल सोर्स करंट मिल गया, तो I S मेरा आ गया zero point zero eight five seven ampere, clear है यहाँ तक सोर्स करंट तक। अब देखो यहाँ पे, अब देखो आपका सोर्स करंट ये फ्लो हो रहा है, ये आपका क्या है, सोर्स करंट, ठीक है। इस पर्टिकुलर नोड पे मेरे को वोल्टेज पता है, तो यहाँ से अगर मैं लिखना चाहूँ तो देखो देयरफॉर अगर मैं सोर्स करंट को ऐसे लिख सकता हूँ तो source current I S equals to simple मेरा जो भी इनपुट वोल्टेज है, यानी कि V I input voltage minus V आपका जीनर वोल्टेज जो कि 12 वोल्ट है, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका जो भी सोर्स रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब जरा देखो यहाँ से अगर मैं सोर्स रेजिस्टेंस की वैल्यू निकालता हूँ आर एस, तो ये वैल्यू क्या आएगी, जो भी मेरा इनपुट वोल्टेज है, ठीक है, माइनस जीनर वोल्टेज मेरा है 12 वोल्ट, तो 12 वोल्ट divided by यहाँ से ये मेरा आ गया सोर्स करंट I S. यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो मेरे को सोर्स रेजिस्टेंस क्या बोला है, मैक्सिमम सोर्स रेजिस्टेंस पूछा है, ठीक है। तो अगर मैक्सिमम पूछा है तो मेरे को I S कैसा चाहिएगा, यानी जो मेरा सोर्स करंट है वो क्या चाहिएगा मेरे को, मिनिमम चाहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो सिंपल, देखो बिकॉज आपका जो सोर्स करंट है, आपको सोर्स करंट आपको चाहिए मिनिमम, देयरफॉर, ठीक है, बिकॉज हमें सोर्स करंट मिनिमम चाहिए तो उसकी वजह से क्या होगा कि आपका जो सोर्स वोल्टेज होगा, ठीक है, ये भी हमें क्या लेना पड़ेगा, कम लेना पड़ेगा, ठीक है, मिनिमम। बिकॉज हमारा सोर्स करंट मिनिमम कैसे होगा, बिकॉज देखो आपका एट द एंड जो सोर्स करंट है वो होता क्या आपका वोल्टेज डिवाइडेड बाय आपका रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। तो अगर करंट आपका मिनिमम चाहिए तो हमारा इनपुट वोल्टेज भी तो हमें मिनिमम चाहिएगा, ठीक है, और इनपुट वोल्टेज मिनिमम होगा तभी तो यहाँ से हमारा मैक्सिमम मिलेगा सोर्स रेजिस्टेंस। क्लियर है, ये बेसिक आपका यहाँ पे आइडिया है। इसकी वजह से हम क्या करेंगे, ये जो हमारा इनपुट वोल्टेज है ये मिनिमम वैल्यू लेंगे, ठीक है। तो इनपुट वोल्टेज की मिनिमम वैल्यू हमारी कितनी है आपकी है ट्वेंटी वोल्ट, ठीक है। तो ट्वेंटी माइनस ट्वेल्व और सोर्स करंट हमने ऑलरेडी निकाल दिया है zero point zero eight five seven, ठीक है। आप इसको सिंपली सॉल्व करिए, ये आपको मिल जाएगा नाइन्टी थ्री पॉइंट थ्री ओम, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। तो आज के लिए बस हम इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.